ये एक ऐसे अभिनेता जिन्होंने रंगमंच के अभिनय का विधिवत प्रशिक्षण लिया और फिर सिनेमा की एक्टिंग भी सीखी। नाम Naseeruddin Shah.
कितने रावण कितने कंस मिट गए जुल्मो सितम की राह में, तो तू क्या उसे मिटाएगा जो है उसकी पनाह में।
जन्म 20 जुलाई सन 1949 में हुआ। Naseeruddin Shah का जन्म उत्तर प्रदेश के बाराबंकी इलाके में हुआ था और पढ़ाई लिखाई हुई सेंट एंसल्म्स अजमेर और सेंट जोसेफ्स कॉलेज नैनीताल। हालांकि नन्हे नसीर पढ़ाई लिखाई की तरफ ज्यादा तवज्जो नहीं देते थे और बड़े ही शर्मीले बच्चे थे। सेंट जोसेफ्स में इनके नतीजे अच्छे नहीं आए और तब इनके वालिद ने इन्हें सेंट एल्सम्स अजमेर में दाखिल करा दिया। ये वो स्कूल रहा जहां पे ये पूरी तरह से खुले। इनका व्यक्तित्व एक नई उड़ान भर रहा था। स्कूल में नाटक हुआ the merchant of Venice और उस नाटक में जब इनके अभिनय की तारीफ हुई तो बस ये समझ गए कि अब एक्टिंग का ही दामन थामना होगा।
अपनी जमीन अपना आकाश पैदा कर, अपना अलग एक नया इतिहास पैदा कर। मांगने से जिंदगी कब मिलती है दोस्त, अपने हर कदम में एक नया विश्वास पैदा कर।
स्कूल की पढ़ाई लिखाई खत्म करने के बाद Naseeruddin Shah अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी पहुंचे साल सन 1971 और उसके बाद सन 1971 में ये पहुंचे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा। यहाँ पे अब्राहम अलकाजी साहब ने इन्हें प्रशिक्षण दिया और फिर इन्होंने मन बनाया कि अब पुणे फिल्म इंस्टीट्यूट की तरफ जाना होगा। पर अभी भी Naseeruddin Shah का भविष्य अधर में ही था। NSD और FTII में इनके बड़े ही गहरे दोस्त ओमपुरी भी इन्हीं के साथ पढ़े। इनकी एक्टिंग की तो तारीफ हो रही थी, पर इनके चेहरे मोहरे को देखकर कोई भी इन्हें बतौर हीरो लेने को तैयार नहीं था। सन 1973 में श्याम बेनेगल साहब की एक फिल्म आई जिसका नाम था अंकुर। इस फिल्म को देखने के बाद Naseeruddin Shah समझ गए कि ये जो पैरेलल सिनेमा है ये नए दरवाजे खोलेगा बहुत सारे एक्टर्स के लिए, और ठीक वैसा ही हुआ। सन 1975 में श्याम बेनेगल की फिल्म निशांत में ये नजर आए। हालांकि ये छोटे छोटे किरदार निभा रहे थे, जैसे कि प्रकाश मेहरा साहब की फिल्म आन बान में ये नजर आए थे, पर निशांत फिल्म में निभाए हुए इनके किरदार ने इन्हें काफी ख्याति दी। फिर पैरेलल सिनेमा का तो ये हिस्सा ही बन गए, चाहे वो मंथन रही हो या फिर मिर्च मसाला, भूमिका रही हो या फिर जुनून। 70 और 80 के दशक में जो आर्ट सिनेमा की लहर चली उसमें Naseeruddin Shah चमक उठे।
तुम जो कहोगे हम करेंगे। तुम ये चाहते हो ना कि हम इस मासूम को उस कसाई के हाथों सौंप दें, हमें मंजूर है, लेकिन ये मत कहो कि किसी अनाथ को अपने सीने से न लगाना, क्योंकि तुम्हारी तरह हमने भी इस अनाथ को अपने सीने से लगाया है।
1979 तक आते आते नसीर साहब ने कोशिश की कि ये ज़रा ऐसे सिनेमा में भी काम करें जिसे मेन स्ट्रीम समझा जाता है, और तब हिरेन नाग साहब की फिल्म सुनैना में ये नज़र आए थे। देवानंद साहब ने भी Naseeruddin Shah को सन 1982 में अपनी फिल्म स्वामी दादा में एक किरदार दिया। फिर कर्मा, त्रिदेव, इन फिल्मों से इन्हें अच्छी मकबूलियत हासिल हुई। नसीर साहब के अभिनय की तो तारीफ की जा रही थी, पर कमर्शियल सिनेमा की तरफ इनके झुकाव को देखते हुए आर्ट सिनेमा ने इन्हें अपने से ज़रा दूर कर दिया।
पुरानी रोशनी में और नई में फर्क इतना है, उसे कश्ती नहीं मिलती, इसे साहिल नहीं मिलती।
Naseeruddin Shah के निजी जीवन की तरफ रुख करें तो पता चलता है कि ये जब मात्र 20 बरस के थे तभी इन्होंने शादी कर ली थी। शादी की थी मनारा सीकरी से, जो कि पेशे से एक डॉक्टर थीं। इस शादी से इन्हें एक बेटी भी हुई जिसका नाम रखा गया हीबा। पर शादी चली नहीं और एक दूसरे से अलग हो जाने के बाद मनारा सीकरी अपनी बेटी हीबा को लेकर ईरान चली गईं। उसके बाद वो दौर आया जब Naseeruddin Shah का रोमांस शुरू हुआ मशहूर मारूफ अभिनेत्री रत्ना पाठक शाह के साथ। ये वो वक्त था जब FTII से अपना कोर्स ख़त्म कर लेने के बाद Naseeruddin Shah बांद्रा इलाके में रहा करते थे। महान रंगकर्मी सत्यदेव दुबे के एक नाटक में ये काम मांगने गए और वहीं पर इनकी मुलाकात हुई रत्ना जी से। 6 बरस तक इनकी मोहब्बत परवान चढ़ती रही और फिर इन्होंने शादी कर ली। शादी के बाद नसीर साहब ने अपने अतीत के कुछ पन्ने अपनी बीवी रत्ना के साथ बांटे। बताया कि 20 साल की उम्र में शादी हुई थी, 12 साल की बेटी है, इतने बरसों से मैंने उसे देखा नहीं, मालूम नहीं कि वो भी मुझे पहचानती है या नहीं। पर नसीर साहब की पहली बीवी मनारा के गुजर जाने के बाद इनकी बेटी हीबा इन्हीं के पास आके रहने लगी। एक लंबा अरसा बीत गया था। दूसरी शादी से इन्हें 2 बेटे हो चुके थे। बात ज़रा अटपटी ज़रूर थी, पर जिंदगी अपना रास्ता बना रही थी। फिर वो लम्हा भी आया जब Naseeruddin Shah ने अपनी बेटी और अपनी बीवी को अपने नाटक में डायरेक्ट किया। नाम इस्मत आपा के नाम। महान लेखिका इस्मत चुगताई की कहानियों पर आधारित ये नाटक बड़ा मकबूल हुआ। एक लंबे संघर्ष के बाद Naseeruddin Shah ने वो नाम बना लिया जो बहुत कम एक्टर्स कर पाए थे।
बहुत झेल ली तुम लोगों की बेवकूफियां, बहुत झेल ली, अब और नहीं झेलूंगा। और कान खोल के सुन लो, जिस तरह दौलत के लिए खून करना हम लोगों का पेशा है, वैसे ही दौलत के लिए लूटपाट करना इन डाकुओं का। और जैसे कोई हमारे काम में दखल दे हमें मंजूर नहीं, उसी तरह चाहे कुछ भी हो जाए हम में से कोई भी इनके मामले में टांग नहीं अड़ाएगा।
Naseeruddin Shah को इस बात का भी दुख रहा कि अपने वालिद से इनकी बातचीत ज़रा कम रहा करती थी और चूंकि उस रिश्ते में कड़वाहट थी तो पिता पुत्र के बीच गुस्सा ही ज़्यादा रहा। हालांकि इनके बचपन में इनके मामा जान इनके हीरो हुआ करते थे। वो एक अलग माहौल था, बंदूकें वगैरह चलाई जाती थीं, लेदर जैकेट पहने जाते थे, घुड़सवारी हुआ करती थी, आम के बाग कितने में बिके, ये सारी बातें हुआ करती थीं और इन चीज़ों ने गहरा असर डाला था नन्हे नसीर पर। भारतीय रंगमंच और भारतीय सिनेमा के इतिहास में Naseeruddin Shah का नाम हमेशा गर्व से लिया जाएगा।
महान प्रतिभाओं के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History.